चलिए आगे देखिए, डॉक्ट्राइन इंपॉर्टेंट। सबसे पहले ultra vires, वायरस क्या होता है? एक्ट। यहां पे वायरस की स्पेलिंग अलग है, वो वाला वायरस नहीं है जो कंप्यूटर के अंदर आ जाता है। अल्ट्रा का मतलब बियॉन्ड, ठीक है। यहां पे सिंपल बोल भी रखा है, देखो कहता है ultra mean beyond, vires mean power, act इसका मतलब पावर। कहता है memorandum of association of the company, जो कंपनी का अभी तक क्या पढ़ रहे थे, एमओए पढ़ रहे थे। डिफाइन द पावर, एमओए क्या डिफाइन करता है? कंपनी के पावर को डिफाइन करता है। पावर मतलब कंपनी क्या काम करेगी, क्या बिजनेस करेगी, क्या कैपिटल होगा, नहीं होगा, क्या नाम होगा, क्या एड्रेस होगा, यही तो डिफाइन कर रहा था। आपने दे रखा है दिल्ली में काम करोगे और सेटअप कर रहे हो जाके मुंबई में, तो आपने एमओए के बाहर काम कर लिया। कहता है define the power of the company, any act done, आपका any act done to any excess of scope of activity of such company, ऐसे कंपनी के स्कोप के एक्सेस के लिए laid down by the memorandum of association is ultra vires of the company. यानी ऐसा कोई कार्य किया जाएगा, ऐसा कोई काम किया जाएगा जो एमओए के अंदर मेंशन है उससे बाहर आप काम कर रहे हो। आपने एड्रेस बोला था दिल्ली में रखेंगे, लेकिन आप मीटिंग कर रहे हो मुंबई में, तो ये बियॉन्ड ऑफ द पावर हो गया। आपने ऑथराइज कैपिटल बोला था इतना होगा, लेकिन आप शेयर ज्यादा इशू कर रहे हो, ये क्या हो गया, बियॉन्ड द पावर हो गया। आपका मेमोर, इसके साथ साथ आपका दूसरा क्या रहेगा कि और भी बहुत सारे काम हो सकते हैं जो कि आपने ऑब्जेक्ट आपका कुछ और था, काम कुछ और कर रहे हो। बियॉन्ड द आपका legal power of authority of the company and shall be wholly void and not binding the company. अगर इसके ऊपर एक केस भी था, उस केस को हम अलग से डिस्कस कर लेंगे। मान लो इनके objects clause में लोन लेना लिखा ही नहीं था, लेकिन इसके डायरेक्टर ने बैंक मैनेजर को बता के और अच्छे से डिटेल ना देके और इसने लोन ले लिया। कल के दिन बैंक ने बार बार नोटिस जारी किया, डायरेक्टर तो रहा नहीं, बार बार नोटिस दिया कि भैया मेरे लोन कब रिटर्न करोगे, नहीं तो हम आपके एसेट्स को बेच देंगे। कंपनी कोर्ट में चली गई। कंपनी ने बोला सर हमारे आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में, हमारे ऑब्जेक्ट में ये लिखा ही नहीं था कि हम लोन लेके कोई भी व्यापार करेंगे, और जबकि लोन लिया गया है तो हम इसके लिए लाइबल नहीं है। इसके लिए कौन लाइबल होगा? जिस डायरेक्टर ने लोन लिया था वो पर्सनली इसके लिए लाइबल माना जाएगा, ठीक है ना। कहता है and shall be wholly void and not binding the company, मतलब कंपनी से आप पैसे रिकवर नहीं कर सकते। एक्ट ultra vires, ऐसे ultra vires काम के लिए the company can not be neither to be legalise, इसको लीगलाइज भी नहीं किया जा सकता, रेटिफाइड भी नहीं कर सकता। डायरेक्टर ऐसा नहीं कि बैक डेट से उसके नेम क्लॉज को चेंज कर दे या एड्रेस क्लॉज को चेंज कर दे, ऐसा नहीं कर सकता। आपका कंसेंट ऑफ द मेंबर, आपका अनोनियम्स का मतलब होता है अगर 100% शेयर होल्डर भी बोल दे ना भाई तू चेंज कर दे, हम मान रहे हम दे देंगे, तब भी इसको बदला नहीं जा सकता। तो ये क्या था हमारा डॉक्ट्राइन, और डॉक्ट्राइन ऑफ नहीं, ये क्या था, सिर्फ ultra vires, और इसके डॉक्ट्राइन में कुछ एक वर्ड है, लास्ट है पॉइंट, चलो देख ही लेते हैं। इसको आप सिंपली पढ़ लीजिएगा, जो मैंने बताया मैं नोट्स दे दूंगा। क्या कहता है the doctrine ultra vires, आपका preliminary develop protection of the interest, और ये किस लिए किया गया, डॉक्ट्राइन के, डॉक्ट्राइन का मतलब क्या है, इसको चेंज नहीं करना, चेंज नहीं करना। क्यों बोला गया, इन्वेस्टर के प्रोटेक्शन के लिए। The doctrine prevent the company employ money, ये क्या करती है, कंपनी के एम्प्लॉय की मनी को रोकती है, इन्वेस्टर को ठीक तरीके से उसके पैसे को बचाती है। State the objective clause of the memorandum of association, memorandum of association के सारे क्लॉज को प्रिवेंट कर रही है। Thus investor creditor may be assured that doctrine of their investment, मतलब वो मान के चलते हैं कि भैया कंपनी में ऐसे कानून बने हुए हैं तो हमारे पैसे सेफ हैं। Will not be direct to the activity which did not complete while the making of investment. Investment में मतलब सिंपल सी बात है, ऐसे ऐसे कानून है तभी इन्वेस्टर सोचेगा यार डरने की जरूरत नहीं है, हमारे पैसे क्या है, सेफ है, ठीक है। अब लॉ का आप बच्चों का इंटरनल आ रहा है, कब है इंटरनल लॉ का? जब भी होगा उसके अंदर ये चैप्टर भी जरूर पूछा जाएगा, ठीक है। हमने क्या क्या देखा फटाफट देखिए। आर्टिकल एसोसिएशन आप समझोगे तो बड़ा छोटा सा है आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन, उसको हम नेक्स्ट क्लास में या मैं रिकॉर्ड करके डाल दूंगा। ये MEMORANDUM OF ASSOCIATION क्यों बनाया जाता है, शेयर होल्डर की बातों को मानने के लिए। दूसरा हमारा किस लिए बनाया जाता है, ताकि हमारे सप्लायर क्रेडिटर वगैरह का रहे। कितने क्लॉज है इसके अंदर, टोटल छह। पहला name, situation, object, liability, capital और एक सब्सक्रिप्शन, छह क्लॉजेस हो गए। हर क्लॉजेस के अपने अपने प्रोसीजर है और हर क्लॉजेस को अल्टर करने का। तो ये था हमारा पूरा का पूरा एमओए।